Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे तंदूरी चाय। तो चाय जिनका जिनका फेवरेट है, ये वीडियो उन्हीं के लिए है। उन्हें ये वीडियो एक बार ज़रूर देखना चाहिए और इस तरह से बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने एक मिट्टी के बर्तन को अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लिया है। उसके बाद अब हम इसे गर्म करेंगे। वैसे तो इसे तंदूर में गर्म किया जाता है, लेकिन मैं इसे गैस चूल्हा पे बनाने वाली हूँ तो इसी पे अच्छी तरह से इस तरह से गर्म कर लूँगी। तो सभी तरह से घुमाते हुए इसे गर्म कर लेना है। देख सकते हैं इसका कलर बदल रहा है। तो एक तरफ़ इसे गर्म होने देते हैं। अब हम चाय बनाएँगे तो उसके लिए एक बर्तन लेंगे, उसमें हम डालेंगे आधा कप पानी और दो कप दूध। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच चाय पत्ती। हम यहाँ दो कप चाय बना रहे हैं तो दो चम्मच चाय पत्ती डालेंगे और इसे थोड़ा सा उबाल आने देंगे। तो चाय में उबाल आ चुका है। अब हम लेंगे एक इंच अदरक और एक इलायची, इसे अच्छी तरह से कूट लेंगे और उसके बाद इसे मिक्स कर देंगे चाय में। अदरक को हमेशा चाय उबलने के बाद ही डालें, पहले डालने से चाय के फटने का डर रहता है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच शक्कर। शक्कर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद इसे लो फ्लेम पे दो मिनट उबलने देंगे। तो इसका कलर भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा आ गया है। एक बार इस तरह से इसे घुमा लेंगे ताकि जो साइड साइड में लगा हुआ है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। इस तरह से चम्मच से मिक्स कर देंगे। तो चाय हमारा बनकर रेडी है। और ये मिट्टी का जो बर्तन है ये भी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। थोड़ा सा और इसे गर्म कर लेंगे, लेकिन इस तरह से घुमाकर। तो ये जितना अच्छा गर्म होगा उतना ही इसका जो सोंधा सोंधा फ्लेवर आता है वो चाय में आएगा। तो चाय हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और एक कप में इसे छान लेंगे। तो एक कप में छान लेंगे और मिट्टी का जो बर्तन है उसे बहुत ही सावधानी पूर्वक एक बर्तन में रखेंगे। और जो चाय हमने कप में छान कर रखा है उसे इसमें डालेंगे।
और उसके बाद इसे एक मिनट के लिए इसी में रहने देंगे, जब तक उबाल आ रहा है। तो देख सकते हैं ये चाय बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। तो अब उबाल आना कम हो रहा है तो इसे अच्छी तरह से सावधानी पूर्वक इसी बर्तन में डाल देंगे इस तरह से, ताकि इसका जो मिट्टी वाला फ्लेवर है सौंधा सौंधा वो अच्छी तरह से चाय में मिक्स हो जाए। उसके बाद हम इसे कप में ट्रांसफ़र करेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो इस तरह से आप भी बनाइए और अपनों को पिलाइए। और मेरी अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।